मसकली के सफर पर स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ नफीसा खान दोस्तो टीवी का पॉपुलर सस्पेंस थ्रिलर शो सी आइडी टालिवीजन पर लगभग 20 सालों तक राज करता रहा इस सिशों में सी आइडी की टीम में से एक थी जानवी छेडा जोके इन दिनों एक बेहद आम सी साधारन सी जिन्दगी जी रही है जी हाँ, टीवी एक्टरस जानवी छेडा ने कई टीवी शोस किये और आज सब कुछ छोड़ कर आम लड़कियों की तरह जिन्दगी जी रही है 29 फरवरी को इनका बर्धडे था, वक्त तो काफी बीट गया वैसे इनके बर्धडे को लेकिन फिर भी आज इनकी बात कर लेना जरूरी है क्योंकि ये वो चहरा है जिनको अकसर लोग ढूनते रहते हैं, इनके बारे में जानना चाते हैं तो फिर देर के इस बात की चलिया, जानते हैं इनकी जिन्दगी से जुड़ी कुछ खास बातें साल 1998 में सोनी चानल पर क्राइम, सस्पेंस और थ्रिलर पर बेस्ड एक शो शुरू हुआ जिसका नाम था C.I.D. ये शो इतना पॉपलर हुआ कि टीवी पर लगभग 20 सालों तक चला और टी आरपी भी इसकी काफी ज्यादा अच्छी थी इस शो में C.I.D. की पूरी टीम होती है और उस टीम में एक्टरस जानवी छेड़ा भी थी जो इंस्पेक्टर श्रिया का रोल प्ले कर रही थी और इनके काम को लेकर लोग इने काफी स्यादा पसंद करते थे बैरहाल जानवी छेड़ा इस साल लगभग 40 साल की हो गए हैं उम्र के इस पड़ाव पर वो टीवी से दूर अपनी फैमिली के साथ होपसूरत वक्त बिता रही हैं उन्होंने निशांत गोपालिया से साल 2011 मे शादी की थी निशांत गोपालिया और जानवी काफी अच्छे दोस रहे हैं और रिलेशनशिप में आने के बाद उन्होंने शादी की उनकी एक बेटी निर्वी गोपालिया भी है जिनके साथ जानवी एक से बढ़कर एक तस्वीरे सोशल मीडिया पर शेयर करती रहती हैं जानवी छेडा को लगभग धाई लाक लोग इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हैं तीवी के दौर में उन्होंने कई सारे डेली सोप्स भी की हैं लेकिन अब इंडस्ट्री से वो बिलकुल दूर हो गई हैं CID की कास्ट से जानवी छेडा अभी भी मिलती हैं और अक्सर ये गैंग, रेस्टोरेंट या किसी दूसरी जगा पर हैंग आउट करते मिल जाते हैं CID की कुछ कास्ट से जानवी की अच्छी खासी दोस्ते भी है जानवी छेडा ने CID के अलावा अदालत, My Lost Home, बात हमारी पक्की है, बाली का वदू, छूना है आस्मान और तेरा मुझ से है पहले का नाता जैसे शोस कर रखे हैं और इनमें उन्हें काफी ज्यादा पसंद भी किया गया, वैसे जानवी छेडा से ये खास मुलाकात यानि कि उनके बारे में ये जो खास वीडियो है, आपको कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब क मसकली को और देखते रहें मसकली, शुक्रिया